नमस्कार, मैं हूँ स्रीनवास सिर्मले, आप देख रहें टीएस टीवी नियोज, आईए देखते हैं शेहर के कुछ कोरोना वारस की महामारी को लेकर देश बर में जहां लागडान किया गया था वहीं पर जो रोजन्दारी पी काम करने वाले की काम बंत हो गई और उन्हें काने की जर्रस से ज़्यादा तकलिफ होनी लगी जिसके लिए यात्रा एक रहा की अध्यक्षा डाक्टर सुचरिता कंकरत नमने सोच कर कि उनके लिए कुछ करना चाहिए उन्होंने अपने माध्यम से अपने कुछ कारे करता हूं को बेचकर कई क्षेत्रों में पहला खाना बाटने लगे खाने के बाद में फिर सोचा के खाना एक दिन का या एक वक्त का रहता है इसलिए उनके लिए कुछ न कुछ अनाच की विवस्ता किया जाए फिर उनके बाद में मुंबई के कई क्षेत्रों में उन्होंने भी उतर कर कई गलियों में सर्वे करकर उनको अनाच का वगरा वितरन किया गया है चलिए देखते एको चर्चित तब प्याद्रा एका एंग्यों चो पेशिटेंड शुचित्रा कानक रजना माडम नी बैंक ऑबीस वाई पेशिटेंड के इस मिलकर पचास फामिली को राशन बाटा इसके पहले मैंने रिवन फर्मिशन के साथ मिलक के प्वांसो फामिली को राशन बाटा था मैं मिलकर तीन सो लोगों का राशन बाटा था बाकी उसमें सब कुस था दाल चावाल रायन तेल एसक था और उसके बाद उन्होंने तीन सो लोगों का राशन बाटा था मैंडम ने इस एरिया में और हम लोग का एक बंगाल का पेशन था उनके लिए भी मैंडम ने बहुत हेल्पी यहां से कलकता भेजने इतका लगक को उन्होंने परमिशन निकलके दिया इसके लिए माडम को दिन से दने बाद हमारे एरिया और रोके जब के तरफ से आम दने बाद बोल से हैं शोम्हें कि प्रवमादी हमोगा भी आपले से लेगरत कि मोग ऑन्योंगई हम स wells जयारतरिक को पर विप् shouted यह स्यक्त जेद में जश्त छोका अल्लियसों और ढान सो बार समय गहा शया कोlove मीरम, खी को र milloras आपको बहुत धनिवाद, बहुत अच्छा है, आपको बहुत धनिवाद, आज हमको गर पेटे श्रवन राशन दिया है, मुझे चलने नहीं होता, वो गर तक राशन दिया, आपको परिवाद, आश्रा मेडम, रंपन धनिवाद, सरलो रेटा राशन कोरताओँ。 शुसीत्रा मेडम, रंपन धन्डिर, सरो लो रेसन कोरताओँ. मैं इंदरा नगार में रहता हूं हजी बंदर शीवरी इस्ट में हम लोग रहते हैं तो हमारे पास जो लॉक। जो न जब गरीब लोग थे कामा के खाने वाले थे तो कहीं से मजोरुरे न है ना पैसा आने का थे कंद तो ही वक्त में तो नि booster अमेर आग्मी नहीं है तो इनके बहुत परिशान हो गए ते लोग पूरी परिशान हो गए ते जिसके पास आनाज बनाज कुछ नहीं था तो कोई और भी संस्था थी इधर उदर से तो उनका संस्था है यात्रा एकता करके तो वो संस्था के तरफ से मैडम ने आईसा मदद का हाथ बढ़ा दिया हमारा इंदरनगार में तो उन्होंने पहली बाहर में जोरुत मन को जो गरीब लोग है उनको 500 पैकिट अना चावल आठा और तेल नमग हर चीज का साबुन इतना बड़ा पाकिट बना कि उन्होंने मैडम ने हाथ बढ़ा कि बहुत यहां पर मदद किया 500 पाकिट मदद किया उसके बाद में दो चार दिन के बाद वापस 800 पैकिट वापस फिर बाटा मेडम ने मतलब बहुत अच्छा बहुत अच्छा काम किया बहुत अच्छा बहुत बहुत अच्छा इस वकत बहुत परिशान थे लोग उस वकत बहुत मतलब परिशानी में ते रासन नहीं था क्योंकि उनको खाने की और भी तक शाड़े साथ में बाटा है और भी में सुना कि मेरे दोस्त उनके साथ में जुरे हैं खाना ओब भी लाखे बाट रहे तो उन्हें ने बोले कि और भी मदद करना है उनको और आड़ाइसोफ पाकेट या दो चार दिन में उन्होंने बाटना है बाटेंगे बोलके बोले है यह जो मेरे को इतना बोलने को नहीं आ रहा है समस्ता का नाम जो जो हैंगा